नमस्कार दोस्तों, तो SSC CHSL 2020 में जो है वैकेंसी से रिलेटेड मैंने जो डिपार्टमेंट्स में आरटीआईस लगाई थी उसी को मैं जो है इस वीडियो में फर्दर डिस्कस करूंगा। और इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मैं इस वीडियो से पहले जो है तीन वीडियोस पहले रिकॉर्ड कर चुका हूं, जिसमें मैंने जो है आरटीआई जो मुझे रिसीव हुई है डिफरेंट पीएसए में स्टेट वाइज वैकेंसीज को लेकर और जो है कुछ डिपार्टमेंट्स में भी जो है ऑफिस वाइज वैकेंसीज को लेकर, तो वो मैंने जो है इन तीनों वीडियोस में डिस्कस कर रखी हैं। अगर आपने अभी तक इन वीडियोस को नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे रखा है, you can check it out. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की बिना किसी देरी के। अब दोस्तों जो है मैं सबसे पहले मैंने जो है cga में, जिसका फुल फॉर्म है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, इस डिपार्टमेंट में मैंने जो है वैकेंसी से रिलेटेड आरटीआई लगाई थी। तो चलिए देखते हैं इसका क्या रिप्लाई मिला है मुझे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मुझे 11 तारीख को रिसीव हो गई थी आरटीआई और यहाँ पे इनने रिप्लाई दे रखा है। मैंने जो है स्टेट वाइज और ऑफिस वाइज वैकेंसीज मांगी थी cga की। तो चलिए अब यहाँ इनका रिप्लाई पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है the desired information is not available in the material form at this stage. तो इनने यहाँ पे बोल दिया है हमारे पास अभी मटेरियल फॉर्म में, यानी कि कोई पेपर पे ऐसे इन्फॉर्मेशन क्रिएटेड नहीं है। फिर आगे लिखा है since the vacancy position often changes due to promotion, transfers and retirements etcetera, the state wise zone wise vacancies will be finalised at the time of allocation of dossiers. यानी कि अब यहाँ इस डिपार्टमेंट से हमें पता चला है, जो भी इंफॉर्मेशन ऑफिसर है उनने कहा है कि जब डोजियर्स एलोकेट कर दिए जाएंगे SSC द्वारा cga डिपार्टमेंट में, यानी कि फाइनल रिजल्ट के बाद जब SSC आपके जो है डोजियर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में भेजेगी, उसी प्रकार जो है cga में भी जो कैंडिडेट्स ने cga ऑप्ट किया है उनके डोजियर्स भेजे जाएंगे। तो तभी जो है cga वो डिसाइड करेगा कि सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को कहाँ भेजना है सर्विस में। तो जो भी वेकेंट पोजीशंस है वो लोग जो है उसे फिल फाइनल रिजल्ट जो है डिक्लेयर होने के बाद ही करेंगे। ऐसे प्री डिटरमाइंड नहीं है कि कहाँ किस किस ऑफिस में कहाँ कहाँ सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को भेजना है। चलिए आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है। तो यहाँ पे लिखा है However, the copy of category wise vacancies reported to SSC portal for the post of LDC is enclosed. यानी कि ये जो वैकेंसीज है वो एनक्लोज्ड कर रखी है जो SSC को भेजी थी, तो वो अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। अब जो है यहाँ पे आगे लिखा है the desired information pertains to the office of principal CCS and CCS, फिर CS in ministries departments are the appointed authority in respect of group C employees under CG organisation. तो इस पॉइंट पे इनने बताया है कि ये जो डिटेल मैंने मांगी है तो वो तो हेड ऑफिस के पास नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं। तो इनने यहाँ पे ये बताया है कि जो भी ऑफिस ऑफ CCS है, यानी कि CC ऑफिस जो cga के अंडर आते हैं, आप वहाँ पता कीजिए, और CS in different ministries यहाँ पे आप पता करिए कि ऑफिस में कितनी वैकेंसीज है एक पर्टिकुलर, और डिपार्टमेंट्स में पता करिए कि cga के लिए जो है कितनी वैकेंसीज है। देखिए यहाँ इनने लिखा है साफ साफ, Therefore, the desired information may be sought directly from the CPI of the concerned office. यानी कि जो है ऑफिस के CPIO से आपको पता करना है, ये जो हेड ऑफिस है वहाँ से आपको जो है पता नहीं चलेगा।
अब जो भी ऑफिस है वो कैसे फाइंड करें, तो इनने दे रखा है यहाँ पे the address of the principal account offices under CGA organisation public domain में अवेलेबल है W W W dot C G A dot N I C dot in पे। तो इस वेबसाइट पे जो है पब्लिक डोमेन में ये बता रहे हैं अवेलेबल ऑफिसेस है। हालांकि जो है इस वेबसाइट पे जो है आपको डायरेक्टली नहीं मिलेगा ऑफिसेस का एड्रेस, जो है आपको बहुत ढूंढना पड़ेगा। मैंने जो है एक पहले cga के बारे में एक वीडियो बना के इस डिपार्टमेंट को कवर कर चुका हूँ, उसमें मैंने जो है LDC in CGA के बारे में वेरियस जॉब प्रोफाइल और अदर इन्फॉर्मेशन जो है कवर कर रखी है। इसी वीडियो में जो है मैंने वो ऑफिस लोकेशंस के बारे में जो है एक पॉइंट डिस्कस किया था और इससे रिलेटेड जो है एक लिंक भी प्रोवाइड करी थी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो अगर आप इस लिंक, उस लिंक पे डायरेक्टली जाएंगे तो जो है आपको cga के ऑफिस जो है वो आपको मिल जाएंगे डायरेक्टली। तो अगर आपने ये वीडियो देखा नहीं है तो इसका लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जो है चेक कर लीजिए। LDC in CGA नाम से होगा, LDC in CGA। अब आगे इनने कहा है द यूनिलैटरल ट्रांसफ़र पॉलिसी, तो मैंने जो एक ट्रांसफ़र से रिलेटेड भी जानकारी मांगी थी, तो इनने कहा है कि आपको वो जो है इस वेबसाइट पे मिल जाएगी, ये भी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है। तो इस वेबसाइट का लिंक भी है जो है वो मैं नीचे दे दूंगा आपको। इस लिंक से जो है cga में ट्रांसफ़र से रिलेटेड एक इन डेप्थ जो है जानकारी मिलती है। अब चलिए जो इनने डॉक्यूमेंट जो है एनक्लोज किया था उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स और ये जो है इसका जो है एड्रेस दे रखा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। यहीं पे जो है आपको आरटीआई और वेरियस ऑफिसर्स के बारे में जानकारी पता लगे। तो ये इसका एड्रेस आप देख लीजिए, ministry of finance department of expenditure के अंदर महालेख नियंत्रण भवन है, GPO complex, E block, INA Delhi और ये पिन कोड। तो यहाँ से जो है आपको एक अच्छी जानकारी, इन डिटेल जानकारी मिल जाएगी। और ये इनने दो दो डॉक्यूमेंट दिए थे, तो एक तो था डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 2400 ग्रेड पे की पोस्ट है और एक LDC के लिए है। तो ये डेटा एंट्री ऑपरेटर वाला देख लेते हैं, चलिए जल्दी से। तो यहाँ पे जो है ये आप वैकेंसीज देख पा रहे होंगे, तो ये यूआर की 0 है, ओबीसी की 1 है, फिर एससी की 2 है, एसटी की 1 है, ईडब्ल्यूएस की 0 है और टोटल जो है 4 वैकेंसीज यहाँ पे है। अब इसी डॉक्यूमेंट में जो है मुझे काफ़ी काम की जानकारी मिली, तो यहाँ पे चलिए ये देखते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कैंडिडेट्स नॉमिनेटेड बाय SSC, यानी सिलेक्शन होने के बाद against the vacancies reported in this requisition shall be given appointment by this office within 3 months from the uh, date of nomination, यानी कि रिजल्ट पब्लिश होने के बाद जो है 3 महीने में आपको इसकी ज्वाइनिंग कराई दी जाएगी। तो एक फास्ट ज्वाइनिंग वाला डिपार्टमेंट है ये। अगर आपकी प्रेफरेंस है कि मुझे जल्दी ज्वाइनिंग चाहिए तो आप इस डिपार्टमेंट को ऑप्ट कर सकते हैं। अब ये जो है आप LDC का डॉक्यूमेंट देख पा रहे होंगे, यहाँ लिखा है group C non technical lower divisional clerk. तो चलिए देखते हैं वैकेंसीज। तो ये इनने यही बता रखा है, यूआर की यहाँ पे जो है 64 वैकेंसी है, ओबीसी की 18, एससी की जो है 11, एसटी की 3 वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस की 11 वैकेंसीज है। टोटल जो है 107 वैकेंसीज है। और ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वाले देख पा रहे होंगे, यहाँ पे एक्स सर्विसमैन की जो है 2 वैकेंसीज है। फिर उसके बाद जो है ओ एच की जो है एक वैकेंसी और एच एच की एक वैकेंसी है। अब इसके बाद जो है ये एक और डॉक्यूमेंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है और बहुत काम का है, जो भी cga ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए, तो इससे उन्हें जो है लोकेशन का कुछ ना कुछ आइडिया लग जाएगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या है। तो दोस्तों अगर आपने जो है मेरा पहले जो cga वाला वीडियो था वो देखा होगा तो उसमें आपको मालूम होगा मैंने बताया था कि जो cga डिपार्टमेंट है वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ cga के एम्प्लॉय जो है वो cga वाली बिल्डिंग में काम करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। cga जो है वो मेनली सिविलियन जो एम्प्लॉयज़ है उनकी जो डिफरेंट बजट से रिलेटेड अकाउंटिंग और ऑडिटिंग है, इस काम में जो है एम्प्लॉयज़ इन्वॉल्व रहते हैं। तो cga के जो एम्प्लॉयज़ है वो इन सभी डिपार्टमेंट्स में जो है काम करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ cga की बिल्डिंग में वो लोग काम करेंगे, इन सभी डिपार्टमेंट्स में जितने भी सरकारी ऑफिसेस हैं उन सभी में वो काम करते हैं। तो इतने सारे डिपार्टमेंट्स में से किस किस डिपार्टमेंट में वैकेंसी है उससे हम जो है ऑफिसेस का एड्रेस लोकेट कर पाएंगे जो पर्टिकुलर साइट एड्रेस वाली होगी cga पे उसमें। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से डिपार्टमेंट में वैकेंसीज है। तो सबसे पहले यहाँ पे दे रखा है एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर, यहाँ पे 10 वैकेंसीज है। फिर सीबीडीटी यानी कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो सकता है इसमें, फिर इसमें जो है 5 वैकेंसीज है। फिर ये जो है कोल में जो है 3 वैकेंसी है। फिर कंज्यूमर अफेयर्स और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन में 7 वैकेंसी है। अर्थ साइंसेस में जो है 3 वैकेंसी है। फिर यहाँ पे एनवायरनमेंट फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज में 3 वैकेंसी है। फिर फाइनेंस में जो है 3 वैकेंसी है। ये फाइनेंस का ऑफिस जो है यहाँ पे दिल्ली में हो सकता है, तो दिल्ली वाले यहाँ पे जो है ध्यान दे सकते हैं। फिर आगे जो है होम अफेयर्स में जो है 6 वैकेंसीज है और हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स में जो है 25 वैकेंसी है। तो ये होम अफेयर्स भी अगेन दिल्ली में इसके लोकेटेड होने की हाई चांस है। फिर आगे देखें तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग में जो है 11 वैकेंसीज है और इंडस्ट्री में 6 है। फिर आगे देखें तो जल शक्ति में जो है वो 1 वैकेंसी है। फिर लेबर एम्प्लॉयमेंट में 6 है। फिर लॉ एंड जस्टिस में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में ये जो है 3 वैकेंसी, यानी कि यहाँ भी फिर, फिर से दिल्ली में एक अपॉर्चुनिटी है। फिर माइंस में देखें तो 3 वैकेंसी है। Personnel public grievance and pension में जो है 5 वैकेंसी है। फिर यहाँ पे planning statistics and programme implementation में जो है 3 है, पावर में 1 है, फिर रूरल डेवलपमेंट में 2 है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में 1 है। आगे देखें तो अब नहीं है, यहाँ जो है टोटल 107 जो है रिपोर्ट कर दी गई है। डीओ की बात करें तो यहाँ पे जो है सीपीएओ विभाग में जो है 4 वैकेंसीज है, तो डीओ वाले जो भी है वो यहाँ का ध्यान दें। तो दोस्तों ये है वो वीडियो जिसमें आपको जो है लिंक मिल जाएगा ऑफिसेस का, आप जो है प्रॉपरली लोकेट कर सकते हैं जहाँ जहाँ यहाँ पे वैकेंसी से ऊपर डॉक्यूमेंट में उन्हीं डिपार्टमेंट में देखिएगा, दूसरे डिपार्टमेंट्स देख के जो है अपना टाइम वेस्ट मत करिएगा। तो इसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चलिए आगे चलते हैं। अब अगला जो डिपार्टमेंट है वो cgda का है। यहाँ पे RTI Reply मुझे मिला है, ये लेटर आया है। तो यहाँ पे मैंने जो है ऑफिस वाइज वैकेंसीज मांगी थी, इनने यहाँ जवाब दिया no office wise state wise zone wise vacancies reported for SSC। तो यहाँ भी इनने मना कर दिया है जानकारी का, और इनने जो है ऐसा ही एक और डॉक्यूमेंट यहाँ पे हैंड ओवर किया है। तो यहाँ पे जो है 58 वैकेंसीज बता रहे हैं controller general of defence accounts में। और ये एड्रेस नोट कर लीजिएगा, उलानबटार रोड, पालम, दिल्ली कैंटनमेंट। तो यहाँ पे जो है cgda का ऑफिस है। आगे जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसीज की बात करें तो ये आप देख पा रहे होंगे यूआर में 23 है, ओबीसी में 16 है, एससी में जो है 9 है, एसटी में 4 है, ईडब्ल्यूएस में 6 वैकेंसीज है। टोटल जो है 58 वैकेंसीज है। और यहाँ पे एक्स सर्विसमैन की वैकेंसीज देखें तो यहाँ पे 6 वैकेंसीज है एक्स सर्विसमैन के लिए और बाकी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वालों की वैकेंसीज नहीं है। तो दोस्तों ये थे कुछ RTI Reply जो मुझे अभी रिसेंटली मिले थे, तो इसका मैंने जो है आपको इन्फॉर्मेशन दे दी, अपडेट दे दी एक। तो अब आगे आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ तो जो है ने वैकेंसीज़ की डिटेल्स देने से मना कर दिया है, तो मुझे मना किया तो मतलब आपको भी मना करेंगे, जो भी अप्लाई करेगा उसको मना करेंगे। तो इससे जो है बेहतर ऑप्शन आप जो है ऑफलाइन RTI अप्लाई करिए। मैंने आपको जो है ऑफिसर्स के एड्रेस दे रखे हैं। और ऑफलाइन RTI में होता क्या है कि एक ज़्यादा क्रेडिबिलिटी रहती है और जो है जल्दी इन्फॉर्मेशन मिलने के भी चांसेस रहते हैं, क्योंकि ऑफिस छोटा सा है, वहीं के CPIO को जो है वैकेंसीज पता करनी है। ऑनलाइन पोर्टल में क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट से जो है डाटा मंगवाना पड़ता है, तो टाइम वैसे ही चला जाता है। तो अभी जैसा कि आपको मालूम है डीवी डेट्स नज़दीक है, तो जल्दी इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो जो है जल्दी से जल्दी जो है आप भी RTI लगाइए। और अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो RTI जो है ये हमारी INSTAGRAM ID पे जो है शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो है बाकी एस्पिरेंट्स को भी जो है पोस्ट प्रेफरेंस भरने में हेल्प मिल जाए। इसका लिंक भी जो है मैं वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा INSTAGRAM ID का। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में जो है इतना ही। अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना। और इसी के साथ ही इस वीडियो का अंत। Thank you guys for watching this video and I will see you next time.